आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो सवाल यहाँ पे कह रहा है one of the codons on mRNA is AUG, यानी कि हमारा जो mRNA है उसका एक जो codon है वो AUG है। हमें यहाँ पे ड्रॉ करना है स्ट्रक्चर किसका, हमारे tRNA adapter molecule का इस codon के लिए, और साथ ही साथ इस tRNA की यूनिकनेस भी हमें बतानी है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ mRNA की। तो होता क्या है, जो हमारा डीएनए होता है बॉडी के अंदर, हमारा जो डीएनए है उसी से हमारे कोड होते हैं क्या, हमारे प्रोटीन्स। हाँ जी, ये जो प्रोटीन्स कोड होते हैं डायरेक्टली प्रोटीन कोड नहीं होते हैं। सबसे पहले इसके बीच में बनता है हमारा एक mRNA और फिर mRNA से बनता है हमारा प्रोटीन। ये वाला प्रोसेस डायरेक्ट नहीं होता है। तो होता क्या है, जो हमारा डीएनए है, जो डीएनए है वो बनता है हमारा किसके अंदर, एक सिंगल स्ट्रैंडेड mRNA के अंदर, जो कि हम बोलते हैं मैसेंजर आरएनए, और मैसेंजर आरएनए से बनता है हमारा प्रोटीन। तो जो हमारा mRNA होता है उसके अंदर हमें सीक्वेंसेस देखने को मिलती हैं उसके बेस पेयर्स की, जैसे कि एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, यूरेसिल। तो कुछ इस प्रकार से हमारे ये जो बेसिस बेस पेयर हैं ये हमारे अरेंज रहते हैं, ये mRNA की सीक्वेंस को बनाते हैं। तो यहाँ पे क्या रहा है, अब मैं बात करूँ यहाँ पे, तो ये जो हमारी सीक्वेंसेज होती हैं ये codon की तरह एक्ट करती हैं, यानी कि एक codon हमारा ट्रिपलेट होता है, तीन हमारे बेस मिलके हमारा एक codon बनाते हैं, और ये जो एक codon होता है ये हमारे एक प्रोटीन को कोड करता है, यानी कि एक ट्रिपलेट codon हमारा एक प्रोटीन को कोड करता है। तो जो हमारे छः अगर बेसिस हैं यहाँ पे तो, तो हमारे दो प्रोटीन कोड होंगे। तो यहाँ पे हमारा क्या रहा है, mRNA की सीक्वेंस क्या है, mRNA की सीक्वेंस है हमारी AUG। तो अब इसका हमें एक tRNA adapter molecule बनाना है। बात कर लो अगर tRNA adapter molecule की, तो अब मैंने आपको बताया जैसे कि मैंने AGC लिया फॉर एग्जांपल, AGC से हमारा प्रोटीन आएगा यहाँ पे इससे एसोसिएटेड, तो वो कैसे आएगा मैं आपको बताता हूँ। हमारे पास एक tRNA होता है, ये जो tRNA होता है इसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है, मैं आपको रफ स्ट्रक्चर बना के दिखा रहा हूँ। ये इसका स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे जो ये होता है, ये होता है इसका एंटी codon लूप। हाँ, ये होता है हमारे tRNA का एंटी codon लूप, यानी कि इसके पास हमारे यहाँ पे तीन बेसिस होते हैं। जैसे कि ये AGC है तो इसके साथ इंटरेक्ट करने के लिए इसके लिए इसको क्या चाहिए पड़ेगा, इसको चाहिए पड़ेगा UCG। हाँ जी, कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग होती है, यानी कि ए किसके साथ अट्रैक्ट करेगा, ए जाएगा हमारे यू के साथ, तो यू आ गया, यानी कि अब जो हमारा AGC थी वो ऐसे इसके साथ जुड़ेगी AGC। तो उसके लिए यहाँ पे जो होती है, यहाँ पे हमारी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस होती है जो mRNA की सीक्वेंस होती है। तो हमारा इसीलिए इसको एंटी codon बोला जाता है। codon की जो अगेंस्ट है उसको बोल रहे हैं हम एंटी codon लूप। ये हमारे tRNA मॉलिक्यूल में बोला जाता है। tRNA क्या होता है हमारा, ट्रांसफर आरएनए। होता क्या है, यहाँ पे हमारा यूजीसी आ गया, जो AGC का जो प्रोटीन होगा फिर वो आके हमारा ऊपर जुड़ जाएगा। हाँ जी, तो ये होता है हमारा tRNA का काम, यानी कि जो हमारा यहाँ पे सीक्वेंस होती है, जैसे कि AGC है तो AGC से रिलेटेड जो हमारा प्रोटीन होगा वो ऊपर आके हमारा जुड़ जाएगा किस पे, हमारे tRNA से। तो ये काम होता है किसका? हमारे हमारे tRNA का प्रोटीन लाने का। तो ये तो बात हो गई हमारे tRNA का काम की। अब मुझे बात करनी है AUG हमारी mRNA की सीक्वेंस है। तो अगर मैं देखूं तो हमारा एंटीकोडोन लूप जो होगा tRNA का, वो क्या होगा? ए के अगेंस्ट क्या आता है? आपको पता ही है, ए के अगेंस्ट you आता है। जी के अगेंस्ट क्या आता है? जी सॉरी you के अगेंस्ट आएगा हमारा ए, और जी के अगेंस्ट आता है हमारा सी। तो जो हमारा एंटीकोडोन लूप किसका होगा? हमारे tRNA का, वो होगा हमारा UAC। इससे आके वो जुड़ेगा हमारे AUG से। और आपको साथ ही साथ एक यूनिकनेस बता दूं इसके बारे में, तो ये तुम्हारा AUG होता है codon, ये होता है हमारा स्टार्ट codon. हाँ जी, ये स्टार्ट codon होता है, यानी कि जो हमारी प्रोटीन की सिंथेसिस स्टार्ट होती है, जिसको हम ट्रांसलेशन बोलते हैं, वो हमारी AUG से ही स्टार्ट होती है। इसको स्टार्ट codon भी बोला जाता है। और ये जो AG, AUG है, ये किसके लिए कोड करता है? ये कोड करता है हमारे मिथियोनिन के लिए। हाँ जी, ये मिथियोनिन होता है हमारा प्रोटीन, उसके लिए हमारा AUG करता है कोड। तो इस प्रकार से हमारा AUG के साथ आके जुड़ेगा UAC। अब देख लेते हैं हमारा जो tRNA का डायग्राम बनेगा वो किस प्रकार से बनेगा। तो ये हमारी एक इमेज है जो दिखा रही है हमारे tRNA का मॉलिक्यूल को। ये जो ऊपर है हमारा, ये क्या है? ये है हमारा tRNA का मॉलिक्यूल। साथ ही साथ में अगर मैं बात कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं, मैंने आपको codon बताया था, इसका codon क्या बन रहा था? UAC। तो आप देख सकते हैं हमारा जो एंटी codon है वो UAC है और codon हमारा AUG है जो कि mRNA के ऊपर है हमारा। और यहाँ पे जो हमारा प्रोटीन है वो क्या आया हुआ है? वो आया हुआ है मैट, यानी कि ये है हमारा मिथियोनिन। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था वही आ चुका है हमारा यहाँ पे। ये हमारा स्ट्रक्चर होता है tRNA का। तो कुछ इस प्रकार से हमारा जो क्वेश्चन है वो जाता है क्लियर यहाँ पे। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।